दोस्तों नमस्कार, मैं राम सिंह स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल ExamTarget 24 में। इसमें हम बात कर रहे हैं बिहार शिक्षक भर्ती के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेशन की, जो, जो कि होगा पेपर वन के लिए। और इसमें जो है पेपर वन में पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश और पचहत्तर क्वेश्चन हिंदी के आने हैं। यदि आप अच्छे से हिंदी पढ़ लेते हैं तो भी आप आसानी से इस पेपर वन को क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि सौ में से आपको तीस परसेंट ही नंबर लाने हैं और हिंदी के ही पचहत्तर क्वेश्चन हैं। तो आपने अगर पचहत्तर क्वेश्चन में पचास क्वेश्चन अच्छे से कर लिया तो आपका आसानी से ये क्लियर हो जाएगा। और ये सेशन इंपॉर्टेंट होगा यूपी पुलिस के लिए और आने वाली यूपी टेट की वैकेंसी के लिए, सॉरी नोटिफिकेशन के लिए, या फिर जहाँ भी हिंदी आना है वहाँ उसके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन लेते हैं, अनुभवी शब्द का विलोम क्या होगा? भावी, बुद्धू, अनुभवहीन या फिर जिज्ञासु। तो अनुभवी शब्द का विलोम क्या होगा? अनुभवहीन होगा। सी ऑप्शन करेक्ट है। अनिष्ट शब्द का विलोम क्या है? अनिष्ट, अभिष्ट, अरिष्ट, इष्ट या फिर अचेष्ट। तो अनिष्ट शब्द का विलोम हो जाएगा इष्ट। क्या हो जाएगा? इष्ट। सी ऑप्शन करेक्ट है। आकर्षण शब्द का विलोम क्या होगा? सारंग, विकर्षण, फणी या फिर समीकरण। तो आकर्षण का विलोम क्या है? विकर्षण है। आप इसको अच्छी तरह से जानते हैं। शब्द युग्म दूर, दुर्निवार, शुद्ध शब्द क्या है? दुर्निवार, दुर्निवार, दुःफलस निवार या फिर दुर्निवार। तो इसमें जो शुद्ध शब्द क्या है वह है दुर्निवार। Option D will be correct. निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी का शब्द है वांगमय, वाणमय, वांगमय या फिर वागमय। तो जो शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है वो क्या है? वो है वांगमय। सी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? अधीन, व्यवहारिक, मिष्ठान या फिर अत्यधिक। तो जिसकी वर्तनी अशुद्ध है वो क्या है? अत्यधिक है, क्योंकि व्यवहारिक भी ठीक लिखा गया है, अधीन भी ठीक लिखा गया है और मिष्ठान भी, लेकिन अत्यधिक क्या होता है? अत्यधिक होता है, ऐसे अत्यधिक होता है, अत्यधिक ये इस तरह से होता है। चलिए स्त्रीलिंग शब्द पहचानना है, दही, ब्यौरा, तारीफ या फिर मोम। तो इसमें स्त्रीलिंग बताना है कौन सा है? तारीफ क्या है? स्त्रीलिंग है। ऑप्शन डी करेक्ट है। पुल्लिंग शब्द इसमें पहचाना है, किस्मत, गुंजाइश, छाया या फिर सहारा। तो इसमें जो सहारा है वो पुल्लिंग है, बाकी तीनों के तीनों क्या है? स्त्रीलिंग है। अगला क्वेश्चन, ओले पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? मौसम खराब होना, विपत्ति आना, असमंजस में पड़ जाना या फिर धोखा देना। ओले पड़ने का मतलब क्या है? विपत्ति आना। ऑप्शन बी करेक्ट है। कान खड़े होना मुहावरे का क्या अर्थ है? बदला लेने के लिए तैयार रहना, सावधान रहना, दंड के लिए तैयार रहना या फिर डी है कृपा पात्र बनना। इसमें क्या है?
सावधान रहना, option B will be correct. ख्याली पुलाव पकाने का अर्थ क्या है? व्यंजन बनाना, ऐसा नहीं है। विपरीत कार्य करना, व्यर्थ की कल्पनाएं करना, कार्य को सफल बनाने के लिए रणनीति बनाना। तो ख्याली पुलाव पकाने का मतलब क्या है? व्यर्थ की कल्पनाएं करना, या फिर इसी को कहते हैं व्यर्थ घोड़े दौड़ाना। अगला क्वेश्चन, बेटा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। नहीं है पूछा गया है, ध्यान देंगे जब भी आप एग्जाम देने जाएंगे। बेटा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, पुत्र, सूत, अग्रज या फिर आत्मज। तो बेटा का जो पर्यायवाची शब्द नहीं है वो अग्रज नहीं है, क्योंकि अग्रज भाई का यानी बड़े भाई को अग्रज बोलते हैं। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सॉरी, मनुष्य क्या पर्यायवाची शब्द नहीं है? नर, महिपाल, मनुज या फिर मानव। तो मनुष्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है महिपाल, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। गणेश का पर्यायवाची शब्द है सुधांशु, कुबेर, एकदंत या फिर सुधाकर। तो गणेश का जो पर्यायवाची शब्द है वो क्या है? एकदंत है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। शोकाग्रस्त में कौन सा समास है? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, कर्मधारय या फिर द्विगु। तो शोकाग्रस्त में समास कौन सा है? तत्पुरुष समास है, ऑप्शन बी करेक्ट है। गृह प्रवेश में कौन सा समास है? तत्पुरुष, कर्मधारय, द्वंद्व या फिर द्विगु। तो गृह में प्रवेश यानी कि तत्पुरुष समास है, ऑप्शन ए करेक्ट है। महात्मा में कौन सा समास है? महात्मा यानी कि महान है जो आत्मा, बहुव्रीहि, अव्ययी भाव, द्वंद्व या फिर कर्मधारय। तो महात्मा यानी महान है जो आत्मा, इसमें होगा कर्मधारय समास, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तत्सम शब्द को चुनना है, लुहार, लौहकार, लवंग या फिर लाख। तत्सम बताना है तो लवंग हो जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। दर्शन का तद्भव क्या है? दर्शन, दर्शन, दर्श या फिर दर्शन। तो दर्शन का तद्भव पूछा गया है, तो दर्शन का तद्भव क्या होगा? द र सन हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तिगुना का तत्सम रूप क्या है? तीन गुना, तिगुणा, प्रगुणा या फिर त्रिगुण। तो तिगुना का तत्सम रूप त्रिगुण होगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। तुलसीदास के रामचरितमानस में किस कारक का प्रयोग हुआ है? संबंध कारक, संप्रदान कारक, अधिकरण कारक या फिर कर्ता कारक। इसमें संबंध कारक का प्रयोग हुआ है, ऑप्शन ए वाला क्या है? करेक्ट है। प्रियंका लेखनी से लिखती है में किस कारक का प्रयोग हुआ है? कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक या फिर संबोधन कारक। तो इसमें करण कारक है, option B will be right.
भगवत गीता में संधि बतानी है। भगवत गीता में संधि कौन सी है? व्यंजन संधि है, स्वर संधि है, गुण संधि है या फिर वृद्धि संधि है। तो भगवत गीता में संधि कौन सी है? इसमें व्यंजन संधि है। ऑप्शन ए वाला करेक्ट हो जाएगा। दुर्बल का संधि विच्छेद है दुर् पर बल, दुह प्लस बल, दृढ़ प्लस बल या फिर दुर् प्लस बल। तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। इसमें क्या हो जाएगा? दुह प्लस बल हो जाएगा। Option number B will be correct. दुष्ट का संधि विच्छेद होगा दुह प्लस ट, दृढ़ प्लस ट, देहु प्लस ट या फिर दृढ़ प्लस ट। तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, सब भी गलत है ये। तो क्या होगा? दुह प्लस ट, दुष्ट हो जाएगा। तो ये पच्चीस क्वेश्चन रहे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कैसे थे आपको सेशन, यानी कि आपने कितना सही कर पाया, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताएं। धन्यवाद।